थाना श्वित्र के ग्राम कचीर में चोरों ने सोमवार मंगलवार के दर्मियानी रात्री अलग अलग पांच घरों में धावा बूलते हुए चुरी की वारदात को अंजाम दे डाला और नगदी सहीद लाखो रुपए के सोने चांदी के आभूशड लेकर चमपत हो गए ग्राम कचीर निवासी मुन्नालाल श्रिवास अपने परिवार के साथ एहमदाबाद में रहकर मजदूरी करता है मंगलवार के सुबह पडूसियों ने मुन्नालाल के मकान का ताला तूटा हुआ देखा जिसके सूचना पडूसियों द्वारा मुन्नालाल को दी गई घटना के सूचना मिलने पर थाना ध्यक्ष का करवई सुरेंदर सिंग पटेल वा उपने रिक्षक नरिंदर सिंग घटना इस्थल पर पहुँचे जहां मुन्ना लाल के मकान के सभी ताले तूटे पड़े थे और सारा सामान बिखरा हुआ था फिलाल मुन्ना लाल के घर आने के बाद ही ये सपश्ट हो पाएगा कि उसका क्या क्या सामान चोरी हुआ है इसके साथ ही चोरो ने इसलाम अली के सूने मकान को उस समय अपना निशाना बना डाला जब वो परिवार सहीत ग्राम गड़हर जिला हमीरपूर के मेले में चूड़ी की दुकान लगाने गया था सुबा घर पर आकर उसने देखा तो मकान के सारे ताले तूटे हुए पड़े थे पीडित ने बताया कि गोद्रेज में रखे उसके एक लाख आट हजार उपए सहीत सूने चांदी के आभूशन गायब थे इसके अलावा चोरो द्वारा देवी दीन विश्व कर्मा के मकान वबहानु प्रताब पांचाल के दुकान में लगे ताले तोड़ कर चोरी करने का प्रयास किया इसके बाद बेखौफ चोरो ने राजकुमार प्रजापती के मकान को अपना निशाना बनाया जहां चोर ताले तोड़ कर कमरे में रखे पांच हज़ार उपए चोरी करके ले गए खबर पढ़े जाने तक ककरवई पुलिस द्वारा चोरी की घटना की जाच की जा रही है ककरवई से चंदर प्रकाश डिवेदी के रिपोर्ट